आते हैं। तो सबसे पहला एग्जाम्पल लेंगे। एग्जाम्पल है हमारे पास कि find equation of find equation of normal, ठीक है। तो पहला पहला पार्ट लेते हैं नॉर्मल और दूसरा पार्ट लेते हैं Tangent, दोनों ही निकालते हैं। Tangent टू कर्व, ठीक है, कर्व आपको दिया हुआ है x square is equal to four y, ठीक है, which passes through, which passes through, और पॉइंट आपको दिया हुआ है वन कॉमा टू, ठीक है, पॉइंट आपको दिया हुआ है वन कॉमा टू। अब ध्यान से देखिए, सबसे पहले तो ऐसे क्वेश्चंस में हमें यह आइडेंटिफाई करना है कि जो पॉइंट हमें दिया हुआ है क्या वो पॉइंट कर्व पे लाई करता है हमारे। तो अगर हम ध्यान से देखें तो ये पॉइंट जो है इस कर्व पे लाई नहीं करता है, ठीक है, ये पॉइंट जो है इस कर्व पे लाई नहीं करता है। तो अगर नहीं करता है तो फिर हम कौन सा अप्रोच यूज करेंगे? तो अगर x square is equal to four y का एक टेंटेटिव ग्राफ बनाए, ठीक है, x square is equal to four y का एक टेंटेटिव ग्राफ बनाए तो वो ग्राफ कुछ ऐसा हुआ होगा, ठीक है, ये ग्राफ कुछ इस तरीके से हुआ होगा। कलर हम दूसरा सेलेक्ट कर लेते हैं, लेट अस से हम ग्रीन सेलेक्ट कर लेते हैं। तो ग्राफ कुछ इस तरीके से हुआ होगा, x square is equal to four y का, ठीक है, ये कुछ इस तरीके का ग्राफ हुआ होगा। अब पॉइंट है हमारा वन कॉमा टू, ठीक है, वन कॉमा टू इधर कहीं लाई किया होगा वन कॉमा टू, ठीक है, वन कॉमा टू हमारा पॉइंट कहीं इधर लाई किया होगा। तो क्लियरली सबसे पहला पॉइंट तो ये देख रहे हैं, पहली पहला बात तो हम ये देख रहे हैं। अब अच्छा, अगर आपको इस बात में कंफ्यूजन है कि ये वन कॉमा टू इस तरफ कैसे आया, ठीक है, तो आप देखिए कर्व है हमारा x square minus four y, x square minus four y is equal to zero, ठीक है। अगर हमने मान लीजिए इसमें कोई पॉइंट लेट अस से जीरो कॉमा वन रख दिया, तो जीरो कॉमा वन रखिएगा तो वैल्यू आपकी नेगेटिव आएगी, और ये पॉइंट भी रख रहे हो तो वैल्यू आपकी नेगेटिव आ रही है, यानी कर्व के रिस्पेक्ट में जिस तरफ जीरो कॉमा वन लाई कर रहा है उसी तरफ हमारा क्या होना चाहिए, वन कॉमा टू। तो अगर हम क्लियरली देख रहे हैं कि एक पैराबोला है और पॉइंट हमारा इनसाइड द पैराबोला लाई कर रहा है, तो भैया Tangent तो यहाँ से कुछ नहीं होने वाला। तो सेकंड जो क्वेश्चन का सेकंड पार्ट था, Tangent तो कोई ड्रॉ नहीं हो सकता, तो नो Tangent can be drawn. Tangent तो कोई भी ड्रॉ नहीं होगा। अब बात आती है नॉर्मल की। तो नॉर्मल का इक्वेशन निकालने के लिए हम करेंगे क्या, तो ध्यान से समझिएगा इसको। ऐसा कुछ नॉर्मल हुआ होता हमारा, ठीक है, तो फुट ऑफ परपेंडिकुलर इसका यानी फुट ऑफ नॉर्मल जो है उसको for the time being, for the time being हम x one comma y one बोल देते हैं। बहुत सारे तरीकों से करेंगे, जिसमें एक तरीका ये है, x one comma y one बोल देते हैं तो स्लोप ऑफ नॉर्मल जो आएगा हमारा वो basically minus d x by d y आएगा। और अगर इक्वेशन को आपने डिफरेंशिएट किया, इस इक्वेशन को अगर आपने डिफरेंशिएट किया y के रेस्पेक्ट में, तो ये बन जाएगा two x d x by d y minus four is equal to zero. और यहाँ से अगर हमने देखा तो minus d x by d y की जो वैल्यू आएगी वो minus two upon x one आ जाएगी at point x one y one, ठीक है। तो ये वैल्यू हमारी आ गई minus two upon x one. तो ये हमारा हो गया basically slope of normal, slope of normal हो गया। अच्छा, दूसरा सिनेरियो हमें, दूसरा चीज ये भी पता है कि एक्स वन वाई वन इस कर्व पे लाई करता है, तो हमें ये भी पता है कि x one square is equal to four y one है। तो ये हमारा स्लोप हो गया, ये हमारा कंडीशन हो गया एक्स वन वाई वन पे, ठीक है। तो अब अगर इक्वेशन ऑफ नॉर्मल अगर हम लिखें तो नॉर्मल का इक्वेशन हो जाएगा y minus y one is equal to, slope था हमारा minus two by x one, ठीक है, x माइनस एक्स वन, ठीक है, ये हमारा इक्वेशन बन जाएगा। अब ये नॉर्मल कहाँ से पास करता है, वन कॉमा टू से, तो वन कॉमा टू इसको सेटिस्फाई करेगा, तो two minus y one is equal to minus two by x one x minus x one, sorry x के बदले में वन डालने वाले हैं हम क्योंकि वन कॉमा टू से पास करता है, तो ये एक्सप्रेशन बन जाएगा। अब हमें पता है कि वाई वन की वैल्यू जो है वो x one square by four है, वाई वन की जो वैल्यू है वो x one square by four है, तो ये यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देते हैं, तो ये बन जाएगा two minus x one square by four is equal to minus two by x one one minus x one. एक काम करते हैं, फोर एक्स वन से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये बन जाएगा eight x one minus four x one cube is equal to, यहाँ से आपका बन जाएगा एट minus eight x one. तो अगर आप यहाँ से ध्यान से देखो तो आपके पास एक इक्वेशन बन जाएगी, ठीक है। यहाँ पे सॉरी आपके पास फोर नहीं आएगा, बस एक्स वन क्यूब आएगा। तो यहाँ पे एक्स वन में एक क्यूबिक इक्वेशन आ गया। तो इस क्यूबिक इक्वेशन को यहाँ पे भी माइनस साइन हमने एडजस्ट नहीं किया है, तो ये माइनस साइन भी एडजस्ट कर लेंगे, यहाँ पे प्लस आ जाएगा। तो ये वैल्यू तो आपकी हो गई कैंसिल, ठीक है। जैसे ही आपने ये वैल्यू कैंसिल करी तो आपको दिख गया एक्स वन क्यूब की वैल्यू एट, तो यानी यहाँ से हमारे पास एक्स वन की वैल्यू आ जाएगी टू। और अगर एक्स वन की वैल्यू टू आ गई तो हमने देखा था कि वाई वन की वैल्यू थी जो वो एक्स स्क्वायर बाई फोर थी, यानी ये वाई वन की वैल्यू आ जाएगी वन। तो पॉइंट हमें x one comma y one मिल गया। तो हम यहाँ पे पुट करके क्या निकाल सकते हैं अपने नॉर्मल का इक्वेशन, ठीक है। तो हमारा नॉर्मल का इक्वेशन क्या हो जाएगा, नॉर्मल का इक्वेशन हो गया y minus one is equal to minus two upon two, तो माइनस वन हो गया, और x माइनस टू, ठीक है। थोड़ा सिंप्लीफाई करके लिख लेंगे तो हमारा आंसर हो जाएगा x प्लस वाई, ठीक है, इज इक्वल टू थ्री। तो ये हमारे नॉर्मल का इक्वेशन आ गया और यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो एक तरीका हुआ कि हमने रैंडम कोई point x one y one मान लिया, ठीक है। दूसरा मेथड थोड़ा आसान करने के लिए आप ये कर सकते थे, मेथड टू, कि आपके पास कर्व जो दिया हुआ है वो x square is equal to four y दिया हुआ है, तो आप इस पे पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट मान सकते हो। क्या मान सकते हो, देखिए ध्यान से, x is equal to two t और y is equal to t square. अगर आप देखोगे तो ये इस इक्वेशन को क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। तो यहां से अगर हम नॉर्मल का इक्वेशन लिखें, यहां से अगर हम नॉर्मल का इक्वेशन लिखें तो नॉर्मल का इक्वेशन हमारा बनता y minus t square is equal to minus d x by d y लिखने वाले हैं, तो माइनस डी एक्स हमारा हो जाएगा माइनस टू, ठीक है। तो माइनस डी एक्स बाई, इसमें यहाँ पे मैं आपको बता देता हूं कि minus d x by d y के लिए हम क्या कर रहे हैं, minus d x by d t upon d y by d t, ठीक है। तो ये अगर हमने देखा तो minus d x by d t हो गया आपका माइनस टू और d y by d t हो गया आपका टू टी। तो ये वैल्यू हो जाएगी, डायरेक्ट लिख देता हूं यहाँ पे माइनस वन बाई टी, ठीक है। तो ये बन जाएगी value minus one by t और इधर हमारा हो जाएगा x माइनस टू टी, ठीक है। अब इसको हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं, and now this passes through This passes through two comma one sorry one comma two one comma two था पॉइंट तो वन कॉमा टू इसको सेटिस्फाई करेगा। तो ये हो जाएगा two minus t square is equal to minus one by t one minus two t. तो टी से मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो ये बन जाएगा two t minus t cube is equal to minus one plus two t. Two t two t हो गया कैंसिल और यहाँ से t cube is equal to one के करस्पॉन्डिंग हमें जो वैल्यू मिल जाएगी टी की, वो वन मिल जाएगी। तो टी की वैल्यू वन मिलते के साथ ये वैल्यू हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन में पुट कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा अपना Tangent का इक्वेशन। तो आंसर हो गया हमारा सॉरी नॉर्मल का इक्वेशन। तो नॉर्मल का इक्वेशन बन जाएगा y minus one is equal to minus one x minus two. Simplify करने पे हमें अपना नॉर्मल का इक्वेशन वापस से मिल जाएगा x plus y is equal to three. ठीक है, तो अगर आप बिना पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट माने करना चाहो तो इस मेथड से कर सकते हो, मेथड वन से, या फिर आप क्या कर सकते हो कि कर्व का इक्वेशन दिया हुआ है तो उस पे पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट मान के और फिर आप क्या कर सकते हो, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल या इक्वेशन ऑफ Tangent जो भी आपसे पूछा गया है वो इजीली निकाल सकते हो। ठीक है, चलिए फिर अगला सवाल करते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, बहुत सिंपल सिंपल एग्जाम्पल्स हैं लेकिन प्रैक्टिस के लिए ये बहुत जरूरी है। ठीक है, अगला एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल है find tangent, find equation of tangent, obviously equation of tangent to curve आपको दिया हुआ है y is equal to x square plus x plus one at one comma three. तो ये तो बहुत ही आसान सवाल हो गया हमारे लिए। आसान किस सेंस में हो गया कि ये पॉइंट अगर हम देखें वन कॉमा थ्री तो ये तो हमारे कर्व पे ही लाई करता है, तो कर्व पे लाई करता है फिर तो हमें ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है। हम सीधे सीधे क्या कर लेंगे, dy by D x निकाल लेंगे। पहले तो dy by d x differentiate करके निकाल लेते हैं, तो ये हमारे पास बन जाएगा टू एक्स प्लस वन, लेकिन अल्टीमेटली हमें निकालना था dy by d x at one comma three. One comma three यानी x is equal to one रख देंगे तो हमारा dy by d x आ गया थ्री। ठीक है, तो देयरफॉर Tangent का इक्वेशन अब तो आंख मूंद करके हम लिख सकते हैं Tangent का इक्वेशन हो जाता है y minus y one that is three is equal to slope into x minus x one that is one. तो सिंपल इक्वेशन हमारा three x minus y and is equal to zero, simple सा। माइनस थ्री माइनस थ्री दोनों तरफ से कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत सिंपल है। चलिए अगला एग्जाम्पल देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला एग्जाम्पल है हमारे पास, ठीक है, Tangent टू कर्व, ठीक है, tangent to curve, tangent to curve, और कर्व का इक्वेशन आपको दिया हुआ है y is equal to x square से लेकर x क्यूब तक और dt upon root over one plus t square at x is equal to one. तो मतलब इस कर्व पे आपको Tangent का इक्वेशन निकालना है at x is equal to one. तो एक तो तरीका है कि आप डायरेक्टली इसको पहले इंटीग्रेट कर लो और फिर डिफरेंशिएट करके आप Tangent का इक्वेशन निकालो। दूसरा तरीका यह है कि हमें at x is equal to one की बात करी जा रही है, एट लिखा हुआ है यानी क्लियरली ये पॉइंट जो है वो कर्व पे लाई कर रहा है। तो for x is equal to one के लिए अगर y की वैल्यू देखें तो ये आपका बन जाएगा वन से लेकर one d t upon root over one plus t square. तो ये तो वैल्यू हो गई जीरो, क्योंकि दोनों अपर लिमिट और लोअर लिमिट सेम है। तो जो पॉइंट आ गया आपका p, वो पॉइंट आ गया वन कॉमा ज़ीरो, यानी बेसिकली आपको Tangent का इक्वेशन जो निकालना है वो कौन से पॉइंट पे निकालना है, वन कॉमा ज़ीरो पे। तो पॉइंट अगर हमें पता चल गया तो पॉइंट हमें पता चल गया तो स्लोप अगर हमें पता चल जाए तो अपना काम हो जाएगा। तो एक काम करते हैं, डिफरेंशिएट कर देते हैं हम सीधे इस इंटीग्रल को, ठीक है, differentiating using using Newton's Newton Leibniz rule. Newton Leibniz rule का यूज करके हम इसको क्या कर लेते हैं, डिफरेंशिएट कर लेते हैं। तो डिफरेंशिएट करोगे आप तो dy by D x की जो वैल्यू आएगी वो क्या होता है, फंक्शन में सबसे पहले हम अपर लिमिट डाल देते हैं तो ये बन जाएगा one upon root over one plus x to the power six, ठीक है, और अपर लिमिट का डेरिवेटिव तो three x square minus function में अब इस बार लोअर लिमिट डालते हैं तो ये one plus x to the power four और लोअर लिमिट का डिफ्रेंसिएशन तो टू एक्स। तो अगर यहाँ से हमने देखा तो हमें तो dy by D x किस पॉइंट पे चाहिए था, p के लिए, यानी dy by d x at x is equal to one चाहिए था। तो x is equal to one अगर हमने यहाँ पे डाल दिया तो ये लिखा हुआ है थ्री अपॉन रूट टू और minus two upon root two, जहाँ से क्लियरली हमें स्लोप ऑफ Tangent मिल जाएगा रूट टू। तो one upon root two, sorry one upon root two हमें Tangent का स्लोप मिल गया, पॉइंट हमें वन कॉमा जीरो पता ही था, तो हम सीधे सीधे इक्वेशन अपना लिख सकते हैं कि y minus zero is equal to one upon root two x minus one, ये हमारा Tangent हो जाएगा। तो यहाँ से सिंप्लीफाई कर लें अगर, तो हमारा फाइनल इक्वेशन बन जाएगा x minus root two y and minus one is equal to zero. ठीक है, तो बड़े सिंपल से सवाल होते हैं इसमें, ज़्यादा डिफिकल्ट होते नहीं हैं। ठीक है, अब इस पर्टिकुलर सेक्शन में डायरेक्ट आपको Tangent निकालना है और आपका आंसर आ जाएगा।